बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आप लोगों के साथ Sawaiyon ka Zarda की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है और आपने वीडियो को एंड तक देखना है। आज मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी कि किस तरह से आपकी सवैयाँ खिली खिली बन सकती हैं। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो वॉक में ऐड कर लेंगे वन टेबल स्पून देसी घी के। अगर आप चाहें तो नॉर्मल घी भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये जैसे मेल्ट होगा इसमें ऐड करेंगे कटे हुए बादाम और खोपरा। इसकी क्वांटिटी मैंने मिक्स ही ली है। तो इसको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे घी में और थोड़ा सा जब रोस्ट होगा तो बाकी के निकाल लेंगे और थोड़ा से इसमें ही रहने देंगे। और अब इसमें ऐड कर लेंगे दो सर्विंग स्पून घी के। और अब इसमें ऐड कर लेंगे सवैयाँ। ये मैंने एक पैकेट सवैयों का लिया, इसको थोड़ा सा अपने हाथ से तोड़ के फिर ऐड करना है। तो अब हम सवैयों को दो से तीन मिनट तक रोस्ट करेंगे। आपने बिल्कुल भी इसको हाई फ्लेम पे नहीं रोस्ट करना, नहीं तो सवैयाँ आपकी जल जाएंगी और उसके बाद सख्त रह जाएंगी। तो बिल्कुल इसको आपने लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भूनना है। और अगर आप चाहें तो इसको ज़्यादा बारीक भी तोड़ सकते हैं, लेकिन ये इतनी ही अच्छी लगती है। दो से तीन मिनट में इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे चीनी वन कप। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी चीनी ऐड कर सकते हैं। तो चीनी डाल के इसको मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम बिल्कुल लो ही रहेगी। आपने बिल्कुल इसी रेसिपी से बनाना है, इंशाल्लाह आपकी सवैयाँ बहुत ही खिली खिली बनेंगी। और अब इसमें ऐड कर लेंगे दूध एक कप और बाकी के जो मैंने नट्स बाहर निकाले थे इसको भी ऐड कर लेंगे। और दूध डाल के आपने तब तक मिक्स करते जाना है जब तक दूध अच्छे से ड्राई नहीं हो जाता, क्योंकि इसी से टेस्ट बहुत मज़े का आएगा। इस पॉइंट पे ऐड कर लेंगे सब्ज़ इलायची एक अदद, क्योंकि इस पॉइंट पे ऐड करने से ही इलायची का एरोमा आएगा सेवैयों के अंदर। तो मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो ये देखिए दूध डाल के मैंने इसको अच्छे से ड्राई कर लिया है, इसका फ्लेवर भी अच्छा आ जाएगा। अब इसमें ऐड कर लेंगे हाफ ग्लास पानी का और इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे। आपने हाफ ग्लास से ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना। और अब हम इसको लो फ्लेम पे स्टीम कुक करेंगे आठ से दस मिनट तक के लिए, जब तक सवैयाँ अच्छे से गल नहीं जाती। तो ये सवैयाँ देख सकते हैं आप अच्छे से गल चुकी हैं। और याद रहे कि हमने जस्ट इसको आठ से दस मिनट ही देने हैं, अगर आपने ज़्यादा दिया तो आपकी सवैयाँ टूट जाएंगी। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो तैयार है मज़ेदार Sawaiyon ka Zarda। आप इसकी लुक देख सकते हैं। मैंने इसकी नट्स के साथ गार्निशिंग की है। आप अपनी चॉइस के नट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और आपने इसी टिप से बनाना है। इंशाल्लाह आपकी सवैयाँ बहुत अच्छी बनेंगी। इंशाल्लाह मैं आपके लिए न्यू रेसिपीज़ लेके आऊँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।